Hello everyone, welcome to the channel Gyapanacademy. चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं फिजिक्स का अगला टॉपिक जिसका नाम है विद्युत धारा का तापीय प्रभाव या फिर ऊष्मीय प्रभाव। देखिए, इस टॉपिक का नाम आप सुनकर ही बता सकते हैं कि इसका मतलब क्या है। तापीय प्रभाव यानी कि ताप का प्रभाव या फिर ऊष्मीय प्रभाव यानी कि ऊष्मा का प्रभाव किसके कारण? विद्युत धारा के कारण। यानी कि जब विद्युत धारा प्रवाहित होगी ना तो उसमें से हीट उत्पन्न होगा, उसी को बोला जाता है विद्युत धारा का तापीय प्रभाव या फिर ऊष्मीय प्रभाव। आप लोग कभी सोचे हैं कि आप अपने मोबाइल को चार्जिंग में लगाते हैं तो वो क्यों गर्म हो जाता है? दो तीन घंटा लगा कर छोड़ दीजिए, देखिएगा जाकर टच कर कर वो गर्म हो जाता है। पंखा लगातार दो तीन घंटा चला दीजिए, वो भी गर्म हो जाता है। बल्ब को दो तीन घंटा लगातार जला दीजिए, बल्ब भी गर्म हो जाता है। यहाँ तक कि फ्रिज, कूलर लगातार दो तीन घंटा चला देंगे ना तो उसका साइड वाला भाग गर्म हो जाता है। आप कभी सोचे हैं कि प्रेस यानी कि आयरन, इस्त्री क्यों गर्म होता है, heater क्यों गर्म होता है? ये सारी चीज़ें में क्या एक घटना हो रही है? एक घटना हो रही है गर्म होने का, यानी कि इन सभी घटनाओं में गर्म होने की घटना, ऊष्मा का घटना हो रहा है। और ये क्यों होता है? क्योंकि उसमें से विद्युत धारा प्रवाहित होती है। तो विद्युत धारा के प्रवाह के कारण हीट निकलता है, ऊष्मा उत्पन्न होती है, जिसे हम क्या कहते हैं? विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव। और ये जितनी भी घटना होती है ना, वो विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव के कारण ही होती है। अब इस नियम की खोज ना सबसे पहले जूल नाम के वैज्ञानिक ने किए थे। उन्होंने ही बताया था सबसे पहले कि विद्युत धारा के प्रवाहित होने से हीट निकलता है, और इसीलिए उन्हीं के नाम पर ये नियम को रख दिया गया जूल का ऊष्मीय प्रभाव या फिर जूल का नियम। ठीक है, अब सवाल ये आता है कि जब विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो क्यों हीट निकलता है, क्यों ऊष्मा मुक्त होती है, ये सवाल है। अब आप हमारी बात को ध्यान से सुनिए कि क्यों हीट निकलता है, क्यों ऊष्मा मुक्त होती है। देखिए, जब विद्युत धारा प्रवाहित होती है ना तो उसमें इलेक्ट्रॉन मेहनत कर कर दौड़ते हैं, यानी कि प्रवाहित होते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, विद्युत धारा प्रवाहित होती है। तो इलेक्ट्रॉन जो मेहनत कर कर प्रवाहित होते हैं, उस मेहनत में क्या लगेगा, एनर्जी लगेगा। भाई मैं आप लोगों को बोल दूंगी कि ये काम कर कर दिखाओ, मेहनत कर कर दिखाओ, तो आपके पास एनर्जी रहेगा तभी तो आप उस काम को करेंगे ना। बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर इलेक्ट्रॉन जब मेहनत करता है ना प्रवाहित होने के लिए, तो उस मेहनत करने के लिए एनर्जी चाहिए होता है। तो इलेक्ट्रॉन के पास पूरा फुल एनर्जी होता है और फुल्ली एनर्जी के साथ क्या होता है, प्रवाहित होता है पूरा ऊर्जा के साथ। अब क्या होता है कि जिस चालक में वो प्रवाहित होता है उसमें क्या होगा, प्रतिरोध यानी कि रुकावट। हर चालक में कुछ ना कुछ प्रतिरोध होता ही है, रुकावट होता ही है, क्योंकि उसमें कुछ अशुद्धियाँ रहती ही हैं। तो होता क्या है कि जब इलेक्ट्रॉन फुल्ली एनर्जी के साथ प्रवाहित होता है ना, तो रास्ते में आ जाता है रुकावट यानी कि कण, आयन छोटे छोटे। तो फुल्ली एनर्जी के साथ प्रवाहित इलेक्ट्रॉन जाकर उन छोटे छोटे कण से टकरा जाता है। लो भाई, टकरा कर वहीं पर गिर गया। जैसे कि आप कार्टून में देखे होंगे ना, कोई दौड़ते दौड़ते जाता है और जाकर किसी खंभे में टकरा कर गिर जाता है। बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होते होते जाता है और जाकर खंभे में टकरा कर गिर जाता है। वहाँ पर उसकी वेलोसिटी यानी कि वेग क्या हो गया, ज़ीरो। फुल एनर्जी के साथ गया था, उसका एनर्जी लुल हो गया।
लेकिन देखिए, ऊर्जा का संरक्षण का सिद्धांत ये कहता है कि ऊर्जा को ना तो निर्माण किया जा सकता है, यानी कि ना तो बनाया जा सकता है और न ही उसका नष्ट किया जा सकता है। सिर्फ ऊर्जा को एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरित किया जा सकता है। तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन टकराए हैं जिससे उनकी वेलोसिटी ज़ीरो हो गई है, वहाँ पर रियली में ऊर्जा नष्ट नहीं होता, क्योंकि ऊर्जा का संरक्षण का सिद्धांत कहता है कि ऊर्जा को नष्ट नहीं किया जा सकता है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का ऊर्जा ज़ीरो नष्ट नहीं हो पाता, बस एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरित हो जाता है। तो यही जो ऊर्जा होता है ना, वो रूपांतरित हो जाता है, ट्रांसफ़र हो जाता है, चेंज हो जाता है किसमें, हीट में, उष्मा में। यानी कि इलेक्ट्रॉन टकराया, उसका ऊर्जा क्या हो गया, ज़ीरो नहीं होती है, वो ऊर्जा हीट में यानी कि उष्मा में परिवर्तित हो जाती है। अब इस तरह की घटना हर इलेक्ट्रॉन के साथ होती है। अब किसी चालक में एक दो इलेक्ट्रॉन थोड़ो ना रहते हैं, हजारों करोड़ों लाखों अरबों खरबों की संख्या में इलेक्ट्रॉन रहते हैं। और जितना ही ज़्यादा रुकावट रहेगा उतना ही ज़्यादा इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होंगे और जाकर टकराएंगे और उनका ऊर्जा उतना ही ज़्यादा उष्मा में यानी कि हीट में चेंज होगी। ठीक है, तो यही होता है बिल्कुल आप लोगों के मोबाइल के चार्जिंग के साथ। जब आप लोग चार्ज में लगाते हैं ना, तो वो चार्जर में बहुत कम प्रतिरोध होता है, बहुत कम रुकावट होता है, जिससे कम ही इलेक्ट्रॉन टकराते हैं और उनसे कम इलेक्ट्रॉन कम हीट निकलता है, जिससे वो ज़्यादा गर्म नहीं हो पाता। लेकिन सोचिए, जिस चालक में बहुत ही ज़्यादा प्रतिरोध रहेगा, बहुत ही ज़्यादा रुकावट रहेगा, उसमें कितना ज़्यादा हीट निकलेगी, कितना उष्मा उत्पन्न होगा। और इसी बात का फ़ायदा हमारे वैज्ञानिकों ने उठा लिया। भाई ठहरे हमारे वैज्ञानिक बहुत ही ब्रिलियंट माइंड के। उन्होंने क्या किया, नाइक्रोम तार को देखा कि उसका प्रतिरोध बहुत ही ज़्यादा होता है। ठीक है, जब उसे विद्युत धारा प्रवाहित होती है ना, तो पूरा गुस्सा होकर लाल हो जाता है और पूरा हीट निकालता है अपने में से। तो वैज्ञानिक बोलता है बहुत अच्छा, अब मैं तुमको क्या किस में डाल दूंगा, heater में डाल दूंगा। इलेक्ट्रिक चूल्हा देखे हैं, इस तरीके से होता है इलेक्ट्रिक चूल्हा। हो सकता है कि अच्छा ना बन पाए, देखिए देखिए ऐसे होता है। ये जो नाइक्रोम तार है ना, इसी तरह इसको कुंडलित किया गया रहता है उस ई में, ठीक है, इसी तरह मतलब उसमें कुंडलित कर दिया जाता है और ये दोनों निकाल दिया जाता है। इसी को ले जाकर दोनों तार को प्लग में लगा दिया जाता है। और जब इसमें से विद्युत धारा प्रवाहित होती है ना, तो ये पूरा गुस्सा होकर लाल हो जाता है और पूरा हीट निकालता है। ठीक है, अब इस पर आराम से आप रोटी बनाइए, सब्जी बनाइए, जो भी खाना बनाना है वो बनाते रहिए। ठीक है, तो यहाँ पर नाइक्रोम तार का यूज़ वैज्ञानिकों ने किस में कर दिया, इलेक्ट्रिक चूल्हा में। इसी तरह heater में भी होता है, heater में उसमें से आप देखते हैं ठंडी के दिन में मस्त heater चला दो और आराम से सो, मतलब हीट निकलता है उसमें से। ठीक है, और इसी नाइक्रोम तार का यूज़ कहाँ होता है, आयरन में, इस्त्री में। ठीक है, इस्त्री करते हैं ना आप लोग। देखिए जो आयरन होता है ना, इसको ज़रा ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। नीचे वाला जो सबसे प्लेट होता है ये कुछ इस तरीके से होता है, नीचे वाला प्लेट ऐसे, ठीक है। ये जो आप लोगों का आयरन है, इस्त्री है, ये नीचे वाला है प्लेट है। फिर उसके ऊपर जो होता है ना, यही तार लगाया जाता है, नाइक्रोम का तार, ऐसे कर कर, ऐसे ऐसे, एक मिनट, ऐसे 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 कुंडलित कर कर लगाया जाता है। अगर मैं इसका नीचे का पार्ट दिखाऊं तो कुछ इस तरीके से दिखा रही हूँ मैं, इस तरीके से होता है और ऐसे ही कर कर ऐसे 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 कर कर लगाया जाता है, ठीक है। तो और इसी को इन दोनों को लाकर और प्लग में लाकर जोड़ दिया जाता है। तो मान लीजिए यहाँ से निकल गया प्लग, इसको लाकर जोड़ दिया। अब सुनिए, इसमें विद्युत धारा प्रवाहित होगी, नाइक्रोम का तार हीट होगा, लेकिन यहाँ पर दिक्कत वाली बात यह है कि अगर इस नाइक्रोम का तार इस प्लेट में, ये जो आप लोगों का मिश्र धातु का प्लेट होता है ना, इसमें अगर टच कर जाए तो इसमें की विद्युत धारा इसमें भी प्रवाहित हो जाएगी, और जब आप इस प्लेट को टच करेंगे ना तो आपको भी बहुत अच्छा खासा करंट मारेगा। तो इस चीज़ को बचाने के लिए इस जो नाइक्रोम का तार होता है ना, ये इसको लेमिनेट कर दिया जाता है। नाइक्रोम के तार को ऐसे चारों तरफ से लेमिनेट कर दिया जाता है और इसके बीच क्या भर दिया जाता है, यहाँ पर चारों तरफ अभ्रक भर दिया जाता है। अभ्रक, माइका, अभ्रक को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, माइका, अभ्रक। अभ्रक एक ऐसा है, मान लीजिए यहाँ पर अभ्रक भर गया, अभ्रक से इसको फिल कर दिया जाता है। और अभ्रक एक ऐसा पदार्थ होता है ना जो अपने में से विद्युत धारा को जाने नहीं देता, इलेक्ट्रिक करंट को प्रवाहित होने ही नहीं देता, लेकिन हीट को, उष्मा को अपने में से जाने देता है। तो यहाँ पर अभ्रक भर दिया जाएगा तो ये जो नाइक्रोम का तार है ये डायरेक्ट टच में, इस प्लेट के डायरेक्ट टच में नहीं आ जाएगा, बीच में क्या आ जाएगा, अभ्रक, ये रोक देगा विद्युत धारा को इस प्लेट से के अंदर जाने से। सिर्फ हीट को क्या करेगा, अभ्रक, अभ्रक भेजेगा इस प्लेट में, और प्लेट क्या हो जाएगा, इस हीट के वजह से गर्म हो जाएगा। आराम से इस्त्री कीजिए। तो यहाँ पर अभ्रक भर दिया गया और इसी को एक अलग डिजाइन दे दिया जाता है प्रेस का, ऐसे कर कर ऐसे यहाँ पर एक हैंडल लगा दिया जाता है पकड़ने वाला, ऐसे हो जाता है, ठीक है। ये हो गया प्रेस। अच्छा नहीं बना होगा, मतलब आप लोगों को समझ में आ जा रहा है ना, यही काफ़ी है, ठीक है। और इस तरह करके इस, तो यहाँ पर नाइक्रोम तार का यूज़ हो गया, आयरन भी बन गया। अब देखिए इसी विद्युत धारा के तापीय प्रभाव का यूज़ किया जाता है बल्ब में। बल्ब का देखिए मैं आप लोगों को बताती हूँ यहाँ तक, अगर आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेना है तो लीजिए फटाफट, वैसे तो स्क्रीनशॉट लेने वाला है नहीं। अब देखिए बल्ब में होता क्या है, बल्ब में ना टंगस्टन के तार का फिलामेंट का यूज़ किया जाता है। एक मिनट आप लोगों को मैं दिखा दे रही हूँ। ऐसे कुछ इस तरीके का बल्ब होता है, यहाँ से दो इस तरह निकला रहता है और इसमें से ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे रहता है, और यहीं से ये टंगस्टन के फिलामेंट को देख रहे हैं, ऐसे कुंडलित कर कर लगाया गया रहता है, ठीक है, ऐसे कर कर ऐसे।
ठीक है, ये हो गया आप लोगों का बल्ब। और टंगस्टन, टंगस्टन एक ऐसा पदार्थ है ना जिसमें, जिसका प्रतिरोध बिल्कुल बहुत ज़्यादा होता है। जब उसमें से विद्युत धारा प्रवाहित होती है ना तो ये गुस्सा नहीं होता है, गुस्सा होकर लाल होकर हीट नहीं देता है, ये लाइट निकालता है अपने में से। तो टंगस्टन में जैसे ही विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है, प्रतिरोध के कारण, रुकावट के कारण अपने में से लाइट निकालता है, और इसीलिए वैज्ञानिकों ने इसको क्या बना दिया, विद्युत बल्ब में यूज़ कर दिया। ठीक है, अब इसमें से विद्युत धारा प्रवाहित होगी और इसमें से क्या होगा, इसमें से लाइट निकलेगा और पूरे हमारे कमरे को क्या कर देगा, उजाला कर देगा। ठीक है, और ये जो टंगस्टन का तार है इसको ये बाहर वाले कांच से क्या कर दिया जाता है, पैक कर दिया जाता है, और इसमें से सारे ऑक्सीजन को निकाल दिया जाता है। ऑक्सीजन को किस लिए निकाला जाता है, ताकि ऑक्सीजन इस टंगस्टन के फिलामेंट से, ये फिलामेंट किससे बना होता है, फिलामेंट को हिंदी में बोलते हैं तंतु, टंगस्टन का। ठीक है, टंगस्टन का, ये टंगस्टन का लिख दे रही हूँ ताकि आप लोगों को बेहतर समझ में आ सके। ठीक है, इसमें से सारे ऑक्सीजन को निकाल दिया जाता है इस कांच के पैकिंग में से। क्यों निकाला जाता है, इसलिए निकाला जाता है ताकि ऑक्सीजन इस टंगस्टन के फिलामेंट से, तंतु से अभिक्रिया ना करे, क्योंकि अभिक्रिया कर लेगा ना तो इस टंगस्टन के फिलामेंट पर जंग लग जाएगा, जैसे कि लोहे में जंग लगता है। लोहा में जंग क्यों लगता है, क्योंकि वो लोहा ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर लेता है। बिल्कुल इसी तरह यहाँ पर जंग लग जाता है, इसीलिए ऑक्सीजन को निकाल लिया जाता है और इसके अंदर अक्रिय गैस भर दिया जाता है। अक्रिय गैस यानी कि नहीं अभिक्रिया करने वाला। ठीक है, और अक्रिय गैस कौन कौन है वो तो आप लोग जानते ही होंगे, हीलियम है, आर्गन है, नियॉन है। ठीक है, ये सब क्या है, अक्रिय गैस है। इस इसमें से किसी एक को डाल दिया जाता है इसमें, जो किससे अभिक्रिया नहीं कर सके। अब आप लोगों के मन में ये सवाल उठता होगा कि ये जो टंगस्टन का तार है या फिर नाइक्रोम का तार है, ये क्यों नहीं गलता है? आखिर हीट बहुत ज़्यादा उत्पन्न होती है, बहुत ज़्यादा उष्मा निकलता है, तो गलता क्यों नहीं है? इसलिए नहीं गलता है कि जो नाइक्रोम का तार है या फिर ये टंगस्टन का तंतु है ना, इसका गलनांक बहुत ज़्यादा होता है, मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए नहीं गलता है। ठीक है, इनका एक लिमिट होता है गलने का, जो कि बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पर ये लोग गल, गलते हैं। ठीक है, तो यहाँ तक हो गई क्लियर बात। इसका आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, लीजिए फटाफट। अब जरा यहाँ पर विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव पर गौर कीजिए। जितना ज़्यादा कार्य होगा यानी कि जितना ज़्यादा मेहनत होगा उतना ही ज़्यादा एनर्जी चाहिए होगी। ठीक है, तो हम लोग लिख सकते हैं कि कार्य जो है वो किसके बराबर है, ऊर्जा के बराबर। जितना ज़्यादा कार्य होगा उतना ही ज़्यादा ऊर्जा, और जितना ही ज़्यादा एनर्जी होगा उतना ही ज़्यादा उस ऊर्जा का, उस एनर्जी का हीट में क्या होगा, रूपांतरण होगा। यानी कि कार्य बराबर ऊर्जा और ऊर्जा बराबर उष्मा। जितना ज़्यादा ऊर्जा उतना ही ज़्यादा उष्मा में क्या होगा, वो रूपांतरण होगा। तो ये इनडायरेक्टली तीनों बराबर हैं। ठीक है, तो हम लोग लिख सकते हैं कार्य को किससे से सूचित किया जाता है, डब्लू से। तो डब्लू बराबर ई, एनर्जी को कैपिटल ई से डिनोट किया जाता है और उष्मा को कैपिटल एच से। तो ये तीनों क्या है, बराबर है।
आप लोगों का W का formula याद है? जब मैं विभव और विभवांतर पढ़ा रही थी तो उसमें क्या बताई थी, formula क्या निकला था, V बराबर W बटा Q। तो यहाँ से W का सूत्र निकल सकता है ना, तो W बराबर VQ, ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा जब W यहाँ पर आएगा तो, तो एक सूत्र मिल गया W बराबर VQ, ठीक है। अब देखिए V किसके बराबर है, E के, E किसके बराबर H है, H के, तो हम W के जगह H लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, क्योंकि ये इनडायरेक्टली क्या है, बराबर है एक दूसरे के। तो H बराबर VQ, ये आप लोगों को formula मिल गया उष्मा का, किसका, हीट का, उष्मा का, और ये मेन formula है, एक नंबर formula, ठीक है। अब इसका अलग अलग मान भरा जाएगा तो देखिए क्या आता है। इसमें V का मान भरिए, ओम के नियम के अनुसार, ओम के नियम के अनुसार V बराबर क्या होता है, I R, सूत्र मिला था ना ओम के नियम में, तो H बराबर हम V के जगह I R लिख सकते हैं, I R into Q, ये एक दूसरा सूत्र हो गया, ठीक है। अब देखिए V को V ही रहने देते हैं, अब Q का मान भरते हैं। Q का मान कितना होता है, Q बराबर क्या होता है सूत्र, जब मैं विद्युत धारा का फर्स्ट वीडियो में पढ़ा रही थी उसमें बताई थी I बराबर Q बटा T, विद्युत धारा का मान, विद्युत धारा का सूत्र क्या होता है, Q बटा T। तो यहाँ पर Q का मान, Q का सूत्र निकल सकता है, तो बिल्कुल निकल सकता है। Q बराबर जब इसको यहाँ पर लाया जाएगा तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, Q बराबर I T हो जाएगा। तो यहाँ पर V का V है, Q के जगह पर I T ये लगा दीजिए, तो VIT, ये हो गया आप लोगों का तीसरा सूत्र, ठीक है। अब देखिए V बराबर H बराबर VIT हो गया ना। अब यहाँ पर फिर से V का मान रख देंगे, H V का मान कितना है, I R, ठीक है, तो I R रख दीजिए, I T का I T रखिए, आई आई दोनों गुणा हो जाएंगे एक दूसरे से, मल्टीप्लाई हो जाएंगे, तो आई स्क्वायर हो जाएगा, आर टी हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का तीसरा formula, सॉरी चौथा formula, ठीक है। और ये मेन formula है, इन सभी में से जो मेन है ना ये है, ये और ये, ये दोनों मेन formula है, याद कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए ये जो H बराबर वी आई टी है ना, इसमें अगर I का मान रखते हैं ओम के नियम के अनुसार, यहाँ पर ओम के नियम के अनुसार V बराबर I R है ना, तो यहाँ से I का सूत्र निकल जाएगा ना, I बराबर V बटा आर, ये क्या हो जाएगा, I यहाँ पर आएगा तो ये ऊपर चला जाएगा, तो V बटा आर, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं H बराबर V, V का V और I के जगह V बटा R, V by are और इंटू टी, V से V गुणा हो जाएगा, H बराबर V square बटा आर इंटू टी, ये हो गया आप लोगों का अगला सूत्र, पाँच नंबर सूत्र, ठीक है। तो ये पांचों जो formula है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसे आप लोगों को याद रखना है, और याद इसलिए रखना है ताकि आप लोगों का न्यूमेरिकल बन सके। न्यूमेरिकल बनाने के लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट।
अब जरा आगे समझिए कि जो जूल नाम के वैज्ञानिक थे ना, उन्होंने विद्युत धारा के उष्मीय या फिर तापीय प्रभाव, ये कुछ भी बोल सकते हैं आप लोग, विद्युत धारा का तापीय या फिर विद्युत धारा का उष्मीय प्रभाव, ठीक है। इसके लिए तीन नियम दिए। कितने नियम दिए? तीन नियम। और ये बहुत आसान है, मैं आप लोगों को बोली थी ना कि ये सूत्र याद करिएगा, आई स्क्वायर आर टी। ये अगर आप लोगों को याद है ना तो ये तीनों नियम यूँ चुटकियों में याद हो जाएगा। कैसे? तीन नियम ये था, तीन नियम में पहला नियम ये था, जूल ने जो बताया था, उन्होंने बताया था कि जो हीट होता है, उष्मा, वो बिल्कुल समानुपाती होता है आर के, यानी कि प्रतिरोध के, जो हम लोग अभी पढ़ चुके हैं। मतलब जितना ज़्यादा प्रतिरोध रहेगा, जितना ज़्यादा रुकावट होगा, उतना ही ज़्यादा उष्मा क्या होगी, मुक्त होगी। तो यहाँ पर हीट किसके समानुपाती है, आर के। दूसरा नियम क्या था, बहुत ही सिंपल नियम है। दूसरा नियम था कि जो हीट है वो समानुपाती होता है टाइम के, टी के, यानी कि जितना देर तक विद्युत धारा प्रवाहित होगी उतना ही देरी तक क्या होगा, टकराव होगा, और उतना ही ज़्यादा क्या होगा, उसमें से उष्मा मुक्त होगी, ठीक है। तो यहाँ पर H यानी कि उष्मा समानुपाती है कि टी, टी के, यानी कि टी ज़्यादा रहेगा, H भी ज़्यादा, उष्मा भी ज़्यादा निकलेगी। और तीसरा जो है नियम वो है H समानुपाती होता है आई स्क्वायर के, यानी कि अगर जितना जिस किसी भी चालक में से जितना हीट निकलता है, जितना उष्मा निकलता है ना, उससे दुगना उसमें विद्युत धारा प्रवाहित होती है। आई स्क्वायर का मतलब दुगना, यानी कि जितना उस चालक में उष्मा निकलेगी, समझ जाइए उस उष्मा के दुगना क्या हो रहा है, उसमें विद्युत धारा प्रवाहित हो रहा है। अब देखिए इन तीनों को मिला दीजिए, एच समानुपाती किसके है, आई स्क्वायर के, आर के और टी के, ये तीनों के क्या हो गया, समानुपाती हो गया। और आप देखिए अभी मैं कुछ देर पहले फार्मूला बनाई थी एच बराबर आई स्क्वायर टी, ये तीनों, ये दोनों क्या है, एक दूसरे के समांतर है ना। तो इसी चीज़ को देखकर हमारे जूल के नियम, जूल जो है ना वो तीन नियम दे दिए, आई स्क्वायर आर और टी, ये तीनों के क्या है, बराबर होता है उष्मा। तो लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। तो यहाँ तक समझ में आ गया। इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, मैं आप लोगों के हर कंफ्यूजन को दूर करने के लिए रेडी हूँ। बस आप लोग इसी तरह वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी आप तक सबसे पहले पहुँचेगी। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।